नमस्कार, मैं रोशनी खंडूरी, jp World TV देख रहे हैं आप। और जैसे कि थोड़ी देर पहले आपने देखा कि यहाँ पर शहीद स्मारक देहरादून में हम पहुँचे हैं, जहाँ पर अलग-अलग संगठन के लोग पहुँचे और अंकिता हत्याकांड को लेकर के 2 अक्टूबर को बाजार बंद किया जाएगा, उसको लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। और इसी के साथ में एक नाम आपने सुना होगा जो कि काफ़ी चर्चाओं में भी रहा है, आशुतोष नेगी जी, जागो उत्तराखंड से, जिन्होंने की शुरुआत से लेकर के आखिर तक मामला उठाया अंकिता हत्याकांड को लेकर के, और शुरू से लेकर आखिर तक सबसे पहले आपने मामला उठाया था। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है jp World TV में।
धन्यवाद।
आपने अंकिता हत्याकांड को जो है करीब से देखा है। जब अंकिता का जो मामला है शुरुआत में आया था और आप वहां पर गए थे और अंकिता जब गुमशुदा बताई जा रही थी, वहां से आपने ये जो मामला है सारा देखा। और शुरुआत में शायद एक पत्रकार की भूमिका मैं समझती हूँ बहुत अच्छे से आपने निभाई है, क्योंकि जब ऐसा कोई मामला आता है कि लड़की गायब हो गई तो लोग बहुत हल्के में लेते हैं, अरे लड़की तो भाग गई होगी, लड़की है कहीं चली गई होगी इधर उधर, लेकिन आपने उस मामले को गंभीरता से लिया, ये सबसे बड़ी बात थी। तो आ, मतलब आपने उसको सीरियसली लिया तो किस तरीके से लिया, या आप एक गुमशुदगी के तौर पर ही उसको देख रहे थे?
देखिए, जो प्रथम सूचना मुझे मिली थी आ, उसमें ये आया था कि जो अंकिता का दोस्त था पुष्प, उसकी जो व्हाट्सएप चैट थी तो उसमें कुछ ऐसी बातें थी कि जिससे ये लग रहा था कि कुछ गंभीर मामला है कि भाई अगर बॉयफ्रेंड के साथ गई थी तो बॉयफ्रेंड तो खुद ही हमें बता रहा था, तो बॉयफ्रेंड तो नहीं था वो, तो इसका मतलब ये था कि कुछ ना कुछ उसके साथ गलत होने की संभावना थी। तो तुरंत ही हम फिर उसके बाद एक्टिव हो गए थे और फिर वहाँ पे पौड़ी से केस ट्रांसफ़र करवाया गया, क्योंकि वो राजस्व क्षेत्र था। राजस्व क्षेत्र में पटवारी बहुत ज़्यादा कुछ करने की स्थिति नहीं होते हैं गंभीर अपराधों में, तो उसे पुलिस को ट्रांसफ़र किया। उसके बाद थाना लक्ष्मण झूला को आ गया केस और जिस तरह से सारी कड़ियाँ खुलती गई तो वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं। फिर
शुरुआत में जो पटवारी की भूमिका है वो काफ़ी जो है मतलब संदिग्ध भी थी एक तरीके से, क्योंकि वो गोल गोल बातों को घुमा रहे थे। तो आपसे अगर पूछा जाए, क्योंकि आपने करीब से भी देखा है, तो क्या लगता है कि क्या पटवारी जो है इन पुलकित आर्य हैं इनसे मिले हुए थे, या इनके जेब में भी कुछ ना कुछ पैसे वगैरह गए हैं इसीलिए वो जो है बातों को गोल गोल घुमा रहे थे, गुमराह कर रहे थे?
देखिए, जो वैभव पट वैभव प्रताप हैं जो पटवारी हैं यहाँ पे, इनके खिलाफ पहले भी कई मामले मेरे पास आए थे जिसमें सरकारी ज़मीनों पर कब्जा करवाते हैं, रिजॉर्टों में अवैध कारोबार करवाते हैं। इस तरह के फैक्ट्स और प्रमाण सारे मेरे पास पहले से थे और इसी वजह से मुझे ये तो जानकारी थी कि इनकी कहीं ना कहीं संलिप्तता रही होगी। और बाद में ये भी पता चला है कि ये इस रिजॉर्ट में भी लगातार ये आते थे, यहाँ पे एक कमरा इनके नाम से बुक रहता था। तो निश्चित रूप से जो ये छुट्टी पे गए हैं तो कहीं ना कहीं इनकी भूमिका है इस हत्याकांड को छुपाने की, कि इस मामले को एक गुमशुदगी का रंग दिया जाए। और कुछ दिनों बाद नदी से कोई अगर बॉडी बरामद होती है उसको ये भी कह सकते थे कि शायद उसने जो है आत्महत्या की है। तो इस तरह की इनकी प्लानिंग थी। लेकिन कई एविडेंस ऐसे खुलते चले गए कि ये फिर बचा नहीं पाए अपने को। अब देख रहे होंगे आपकी, अब ऐसी जानकारी भी मिली है कि जो कॉल रिकॉर्ड्स वगैरह निकाली जा रही हैं, सारी चीज़ें निकाली जा रही हैं, हालाँकि वो ओपन नहीं है, तो कहीं ना कहीं ये अब गिरफ्तार भी हो सकते हैं और जब प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन इनसे होगा तो सारे तथ्य सामने आ जाएंगे कि उस दौरान ये किन किन से बात करते थे। और एक जानकारी और भी मिल के आई है कि जो वहाँ पे तहसीलदार थे वो भी इन्हीं के साथ घूम रहे थे, तो संभवतः ये भी हो सकता है कि इनको मोटा पैसा दिया गया हो, उसके बाद ये लोग फिर उस पैसे को इन्होंने कहीं ठिकाना लगाया हो और ये फिर छुट्टी पे भाग गए। अब ये तो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है, हमारे पास जो भी सूचना आती है उसको हम तत्काल सोशल मीडिया पे इसलिए डाल देते हैं कि वो बात दबे ना, क्योंकि अगर वो बात दब जाती है या हम एसआईटी को देते हैं, वो उस एंगल से इन्वेस्टिगेशन नहीं करते हैं, तो देखिए वो तो उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन हमारे पास कोई भी तथ्य आते हैं, फैक्ट्स आते हैं, तो तत्काल उसे हम सोशल मीडिया में डालते हैं। और ये मैंने नया फैक्ट जो है वो डाला है कि पटवारी, तहसीलदार, ये सब लोग उसके बाद कहीं ना कहीं इनकी तरफ से कोई पुलकित की तरफ से कोई पैसा इन्हें दिया गया है और ये पैसा ठिकाने लगाने के लिए घूम रहे थे। अब ये लोग कहाँ कहाँ गए होंगे तो एसआईटी का जांच का बिंदु है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इनको अगर ढंग से रिमांड में लेकर इनसे इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा तो ये लोग पकड़े जाएंगे कि आ, मुझे ये भी लगता है कि जिस तरह से आपने इनका बयान सुना होगा, आ, जो यूकेडी की नेता हैं सुलोचना जी, तो उन्होंने भी कहा है कि जब उन्होंने बॉडी को देखा था तो बॉडी इस हालत में थी कि निश्चित रूप से उसके साथ कुछ गलत हुआ होगा और दुराचार के प्रमाण दिखाई दिए, जैसे दांत से काटा हुआ था, नोचा हुआ था, आंख दांत भी तोड़े गए थे।
दांत भी तोड़े गए थे।
तो मुझे तो अब ये भी संदेह है कि जिस तरह से इनकी कहानी है कि 18 तारीख को उसको हमने धक्का दिया वहाँ पे, तो ये 18 तारीख के बजाय इसको कहीं ले गए, फिर इन्होंने इसको बिल्कुल छुपा के रखा। वहाँ दुराचार की संभावना मुझे लगती है कि इसको दुराचार इन्होंने किया। उसके बाद जब ये बिल्कुल अधमरी सी हो गई, उसके बाद इन्होंने इसे वहाँ नहर में फेंका, क्योंकि जो बॉडी वहाँ से आई है तो बॉडी भी इतनी ज़्यादा फूली नहीं थी और ना उसने उसे जो मछलियाँ होती हैं ये इस तरह से होता है नदी के अंदर, वो निश्चित रूप से बॉडी को खाना शुरू कर देती थी, कर देती हैं। तो इस तरह के कोई प्रमाण तो नहीं मिले। तो अब ये भी संभावना है, इस एंगल से भी देखा जाना चाहिए कि कहीं 18 तारीख से 20-21 तारीख तक इनको अंकिता को कहीं रखा इन्होंने, उसके साथ दुराचार किया, क्या किया, और उसके बाद जब अधमरी हो गई तो उसकी उसको वहाँ धक्का दे दिया। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन जो अभी एम्स में जो पोस्टमार्टम हुआ उससे तो मैं संतुष्ट नहीं हूँ क्योंकि गायनेकोलॉजिस्ट उस डॉक्टरों की टीम में नहीं थी।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि चार चार डॉक्टरों की वो टीम थी और एम्स एक बड़ा नाम है, तो ऐसे में लेकिन लोग या फिर अंकिता के परिवार वालों की बात करें तो कोई भी संतुष्ट नहीं है, क्योंकि जो बातें निकल करके सामने आई वो कुछ और ही थी। तो ऐसे में अब कैसे पता लगा जाए लगाया जाए कि जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो जो है संतुष्ट लोगों को नहीं कर पा रही है, तो नई पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती भी है तो क्या वो संतुष्ट कर पाएगी लोगों को?
देखिए, नई पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो अब आ नहीं सकती क्योंकि बॉडी तो अब है नहीं, इसीलिए अंकिता के जो पर
फाइनल पोस्टमार्टम रिपोर्ट की भी बात कह रहे हैं कि लोग उसका इंतजार कर रहे
उसका इंतजार कर रहे हैं, लेकिन उसके जो फैक्ट्स हैं वो तो लगभग उनका खुलासा हो ही चुका है कि उसमें उसके अंदर क्या है। आ, लेकिन जो मैं बात उठा रहा हूँ कि जो डॉक्टर्स की टीम थी वहाँ पे, उसमें लेडी डॉक्टर नहीं थी, गायनोकोलॉजिस्ट नहीं थी, तो ये तो संदेह खुद में ही पैदा करता है। और बार बार सवाल उठाने पर भी सरकार की तरफ से, एम्स की तरफ से इस बारे में कोई जवाब नहीं दिया जाता।
हैं। सरकार की तरफ से एक बात भी
तो इससे स्पष्ट होता है कि एम्स कहीं ना कहीं जो है इस मामले को छुपा रही है।
सरकार की तरफ से एक बात भी कही गई थी कि जब पोस्टमार्टम हो रहा था तो उसकी वीडियो बनाई गई थी और जरूरत पड़ने पे उसको सार्वजनिक करने की बात भी लोग कह रहे हैं।
देखिए, वो वीडियो उससे कुछ साबित नहीं होता है। उसमें देखिए जो पोस्टमार्टम का वीडियो बनता है तो उसे तो बहुत ज़्यादा जो मेडिकल साइड के लोग होंगे वो कुछ समझ पाए तो मैं कह नहीं सकता। उस वीडियो से तो कुछ साबित नहीं होता है, केवल इतना साबित होगा कि हाँ पोस्टमार्टम हो रहा था। तो हम भी इनकार नहीं कर रहे हैं कि पोस्टमार्टम नहीं हुआ, पोस्टमार्टम तो देखिए हुआ, लेकिन जिस तरह से होना चाहिए था, जिस तरह से अगर सेक्सुअल असॉल्ट होता है किसी पर महिला पे, तो उस तरह से जांच होनी चाहिए, उस तरह से नहीं हुई।
क्या ऐसा हो सकता है कि उनके जेब में भी कुछ जो है मतलब पैसे गए हों और इसीलिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट के साथ में जो दिखाना चाहिए था वो ना दिखाया गया, उसकी क्या संभावनाएं लग?
देखिए, पैसे पैसे का तो मैं कह नहीं सकता क्योंकि इसकी तो पुष्टि है नहीं कि उन्होंने क्या किया, लेकिन जिस तरह से एक वीआईपी का नाम इसमें आ रहा है कि कोई वीआईपी थे और उनको बचाने की कोशिश है, तो निश्चित रूप से ये तो लगता है कि अगर इसमें 376 भी बलात्कार की पुष्टि हो जाती तो निश्चित रूप से इन अपराधियों को अब फांसी पे लटकाया जाता। 376, 302 मिलके तो फांसी का फंदा था, लेकिन अगर 376 हट गई है, 302 है, उसको भी कोर्ट में किस तरह से पेश किया जाएगा, हो सकता है उसको गैर इरादतन हत्या का रूप दिया जाए, कल्पेबल होमिसाइड दिखाया जाए, तो फिर वो जो लंबी सजा है, उम्र कैद होती है, उससे भी बच जाएंगे, 8-10 साल की सजा होगी। तो अब इन चीज़ों को हमें देखना है, कोर्ट में जो लड़ाई है उसको लेकर अपना पक्ष मजबूत करना है, उसको उसको लेकर मुझे लगता है कि अभी हाई कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और उसी की तैयारियों में मैं लगा हूँ।
अभी लोग जो है मतलब जो ये अंकिता हत्याकांड है एक बहुत बड़ा रूप ले चुका है और लोग जो है पूरे देश से इसमें जुड़ भी रहे हैं। तो इसी के साथ साथ लोगों के मन में कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है कि इसमें बातें जो है सामने आई, एक नेता का बयान भी अभी आपने सुना होगा कि उसमें तरह तरह की बातें उन्होंने करी हैं जो जनता को बिल्कुल पसंद नहीं आई। तो ऐसे में कंफ्यूजन काफ़ी बढ़ गया है लोगों का। कुछ लोग कहते हैं कि उनके पिता ने जो है मामला सांठगांठ कर लिया है, एक करोड़ रुपए ले लिए हैं और ऐसे बहुत सारी अफवाहें फैल रही है, तो जनता कंफ्यूज है और ये जानना चाहती है कि नया अपडेट क्या है, क्या सच है, क्या झूठ है। ऐसे में जनता थोड़ा सा निर्णय करना मुश्किल हो रहा है कि सच क्या है, झूठ क्या है, किस पर विश्वास करें, किस पर ना करें।
देखिए, जहाँ तक पैसा लेने की बात है तो अभी तो ऐसा कुछ नहीं है। उनसे रोज मेरी बात होती है अंकिता के पिताजी से कल भी बात हुई थी, आज अभी नहीं हुई है, फिर दिन में या शाम को बात हो जाएगी। तो जहाँ तक ये बात है तो इस तरह का तो देखिए उनकी तरफ से तो कोई भी डिमांड नहीं है। अब अगर जनता कहती है कि इनको एक करोड़ रुपए मिलना चाहिए तो देखिए उन्होंने तो मांगा नहीं, और जनता इसलिए कह रही है कि जिस परिवार की, गरीब परिवार की एक बेटी चली गई और कमर टूट गई जिस परिवार की, तो जनता ने इसलिए कहा कि भाई थोड़ा आर्थिक मजबूती मिले परिवार को। उनकी तरफ से कोई डिमांड नहीं है। उनका सबसे पहले यही कहना है कि सबसे पहले इन हत्यारों को, इन दोषियों को फांसी पे लटकाया जाए और उसके बाद वो कुछ सोचने की स्थिति में आएंगे, क्योंकि वो तो सदमे में है अभी। तो सारी झूठी बातें हैं। और ये कर्णवाल या कई लोग जो जी
एक बड़ा सवाल लोगों के मन में ये भी है कि जिस दिन अंकिता का अंतिम संस्कार हुआ, आप भी वहां रहे होंगे, तो इसमें साढ़े पाँच बजे तक अंकिता के पिता कह रहे थे कि आ, मैं जो है अपनी बेटी का अंतिम संस्कार तब तक नहीं करूंगा जब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट से मैं संतुष्ट नहीं हो जाता, लेकिन छह बजे उन्होंने अंतिम संस्कार कर दिया। तो लोगों के मन में बड़ा सवाल ये भी है कि साढ़े पाँच से छह बजे के इस आधे घंटे के अंतराल में ऐसा क्या हुआ कि उनको जो है अपना जो निर्णय है वो बदलना पड़ा।
देखिए, ऐसा है कि उनके पिताजी पर लगातार दबाव तो था ही, उनको डीजीपी उत्तराखंड लगातार फोन कर रहे थे, जिलाधिकारी उनके बिल्कुल सर के ऊपर बैठे हुए थे, बीजेपी के कई नेता बिल्कुल लगातार उनको संतुष्ट करने का प्रयास कर रहे थे। तो देखिए अब उनका मन क्या था क्या नहीं था, इसका तो देखिए यही प्रमाण है कि माँ ने बाद में बता दिया था कि उनकी सहमति नहीं थी और माँ को अलग रखा गया था।
बिल्कुल, उनकी मां का एक वीडियो भी वायरल हुआ कि मेरी तो तबीयत खराब थी और मुझे अपनी बेटी की शक्ल भी आखिरी बार नहीं दिखाई गई, अंतिम संस्कार कर दिया गया।
जी, तो देखिए परिवार की सहमति नहीं थी, पिता की अगर जबरन सहमति बनाई भी गई थी तो माँ की तो नहीं थी ना। तो माँ ने, माँ का बयान तो आपने सुन ही लिया है। तो इस तरह से ये तो जबरन ही एक तरह से अंतिम संस्कार कर दिया गया, क्योंकि हिंदू रीति रिवाजों के हिसाब से भी रात को अंतिम संस्कार का कोई प्रावधान नहीं है और जबरन किया गया। अब देखिए वो तो अब इतिहास हो गया है। अब हमारा सोचने का बिंदु ये है कि किस तरह से इन लोगों को सजा दिलवाई जाए, क्योंकि अब जो भी साक्ष्य है,
क्या लगता है कितनी संभावनाएं बन रही है, क्योंकि पूरा देश चाहता है कि अंकिता के हत्यारों को फांसी हो, लेकिन जो कोर्ट है वो सबूतों पर चलता है, लोगों की भावनाओं पे नहीं चलता है। और जिस तरीके की धाराएं जैसे आपने भी बताया कि जो लगी हैं उससे फांसी का तो अभी तक नहीं बन पा रहा है, लेकिन क्या लगता है क्या फांसी होगी, उम्र कैद होगी, या फिर छह आठ महीने में वो अंदर जाके छूट भी जाएंगे, क्योंकि बड़े रसूख वाले लोग हैं, सभी जानते हैं।
देखिए इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि केवल अंकिता की हत्या की दृष्टि से इस क्राइम को नहीं देखा जाना चाहिए।
जो वो रिजॉर्ट था वहाँ से पुख्ता सबूत है कि वहाँ से पहले भी प्रियंका और तमाम लड़कियाँ गायब है। तो ये भी संभव है कि इनको तो ये आदत पड़ी हो कि ये लड़कियों के साथ वहाँ पे दुराचार करते हों और पास ही वहाँ पे नहर है, वहाँ पे धक्का दे देते हों। तो जिस तरह से इन्होंने ये क्राइम किया है, मुझे तो ये लगता है कि इनके हौसले बहुत बुलंद हैं और इन्हें लगता था कि जैसे इन्होंने पहले शायद किन्हीं लड़कियों को इस तरह से ठिकाने लगाया होगा, तो इन्हें लगता था कि अंकिता को भी ऐसे ही ठिकाने लगा देंगे और ये बात आगे बढ़ नहीं पाएगी। तो मुझे तो लगता है कि ये तो बड़े इन्वेस्टिगेशन का पार्ट होना चाहिए कि क्या इन लोगों का ऐसा कोई नेटवर्क था कि वहाँ पर सेक्स का कारोबार किया जाता था, लड़कियों का एक्सप्लॉयटेशन किया जाता था और न मानने पर जब जो लड़कियाँ राजी ना होती रही हों उनको ये लोग मार डालते थे। क्योंकि गाँव वालों ने कई इनपुट दिए हैं हमें कि अगर इस रिजॉर्ट की अगर खुदाई की जाए तो संभव है कि इसके नीचे भी बॉडी निकल सकती है। तो देखिए ये तो सरकार को देखना है, एसआईटी को देखना है।
अच्छा, एक और बात निकल करके सामने आई, एक और बात निकल करके सामने आई कि यहाँ पर कुछ पिंजरे की बात हो रही है कि जो पिंजरा जानवरों का होता है, जैसे इस टाइप का एक जो है मतलब पिंजरा जो जानवरों का होता है, उसमें इंसानों को रख के मारा जाता था, उनके साथ में बदसलूकी की जाती थी, जब वो अपनी सैलरी मांगते थे तो उनको पीटा जाता था। तो ऐसा एक पिंजरा भी सुनने में आजकल आ रहा है।
देखिए पिंजरा तो मैंने भी आ, सुना है और उसका शायद फोटो भी मेरे पास है, आ, लेकिन उस बारे में तो देखिए कमेंट करना उचित नहीं होगा क्योंकि उसके कोई प्रमाण नहीं है वो पिंजरा किस वजह से था। लेकिन इस तरह के इनपुट गाँव की तरफ से आते हैं, अभी भी आ रहे हैं लगातार, कई फोन आ रहे हैं कि वहाँ पर खुदाई की जरूरत है, वहाँ पे अन्य लड़कियों के शव भी बरामद हो सकते हैं अगर खुदाई हो। यहाँ तक एक ग्रामीण ने मुझे फोन करके बताया कि वहाँ पे गोवा की दो लड़कियाँ जो है वहाँ पे लाई गई थी और वो मिसिंग है, तो संभव है उनको भी मार के दबा दिया हो। देखिए हम तो पुष्टि नहीं कर सकते लेकिन क्लू दे सकते हैं और क्लू हम लगातार एसआईटी को दे रहे हैं और एसआईटी चाहे तो खुदाई करवाए, अदरवाइज हम लोग कोर्ट में तो मूव करेंगे, कोर्ट में सारे तथ्यों को रखेंगे, बाकी कोर्ट डायरेक्शन करेगा, उस आधार पर एसआईटी को फिर करना पड़ेगा।
अभी एसआईटी की जो लीडर है वो एक महिला है और लोगों का उन पे थोड़ा भरोसा भी है कि एक दबंग लेडी है, एक महिला है, तो वो एक अच्छा डिसीजन लेगी, तो आपको क्या लगता
देखिए पी रेणुका जी के बारे में अच्छा एक ओपिनियन है जनता का, लेकिन वो भी तो अभी जो कर सकती हैं, अगर पीएम रिपोर्ट कमजोर होगी तो वो भी ज्यादा कुछ करने की स्थिति में नहीं है। जिस तरह से हमने बात उठाई थी कि रिजॉर्ट को नहीं तोड़ा जाना चाहिए था, रिजॉर्ट तोड़ा गया, अंकिता के कमरे को तोड़ा गया, तो साक्ष्य तो देखिए ये मिटाए गए हैं। अब जब साक्ष्य नहीं होंगे तो बिल्कुल, तो जब साक्ष्य मिटा दिए गए हों तो पी रेणुका देवी हो या कोई भी हो एसआईटी की चीफ, तो वो क्या कर लेंगी।
है? जलाया भी गया, पीछे का जो हिस्सा है वो जलाया गया।
लेकिन अब वो ये जरूर कर सकती हैं कि जो भी अवेलेबल साक्ष्य हैं उनको और खंगालें, उन्हें ढूंढें। और जिस तरह से आज ये बात आई है कि आज से पुलिस रिमांड में रहेंगे ये तीनों, पुलकित, अंकित और सौरभ भास्कर, तो अब इनका प्रॉपर इंटरोगेशन किया जाए, क्योंकि इनकी तो ढंग से पड़ताल अभी तक हुई नहीं। जैसे ये गिरफ्तार हुए थे उस दिन से ये जुडिशियल कस्टडी में थे।
एक और कंफ्यूजन जनता के मन में है कि जो पटवारी है वो जो गिरफ्तार होना चाहिए था वो नहीं हुआ, जिनकी ड्यूटी पर वो उनके बदले आए थे वो कोई गिरफ्तार हुआ है।
देखिए, पटवारी तो कोई गिरफ्तार अभी हुआ नहीं है, पटवारी सस्पेंड सस्पेंड हुआ है। तो देखिए, भूमिका तो दोनों की है। अब मैं आपको खुल के ये बता दूं कि एक शेर है तो एक सवा शेर है, मतलब दोनों में कमी नहीं है, लेकिन बिल्कुल जी जी बिल्कुल जी, दोनों की जांच होनी चाहिए जी।
दोनों की दोनों की जो है जांच अच्छे से होनी चाहिए। तो अभी लोगों के मन में बहुत सारे सवाल है और एक सवाल जनता की तरफ से ये भी आया था कि विनोद आर्या जी को भी कहीं ना कहीं मतलब पुलिस की नज़र उन पे होनी चाहिए या उनको जेल ही भेज देना चाहिए क्योंकि वो सबूत मिटाने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, विनोद आर्य जी का तो सबसे बड़ा सबूत ये है कि जब हम लक्ष्मण झूला थाने में थे और जब हमने उनसे पूछा कि भाई आपका बेटा कहाँ है, तो उन्होंने कैम, ऑन कैमरा झूठ बोला है। तो ये एक तरह से सबसे छुपाए हैं।
और अभी ये भी सुनने में आ रहा है कि पूरा परिवार नेपाल भाग गया है या कहीं अंडरग्राउंड हो गया है।
देखिए, ये सुनने में हमें भी आ रहा है, अगर उनकी भी कॉल रिकॉर्ड्स निकाली जाएं, उनका भी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो, उनकी लोकेशन ट्रेस आउट हो कि इस दौरान वो कहाँ कहाँ रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी। अब ये तो देखिए एसआईटी कर रही होगी, ये मैं उम्मीद कर सकता हूँ।
तो अभी पूरा भारत सिर्फ एक ही मांग कर रहा है कि उनको जो है फांसी की सजा हो, लेकिन निर्भया वाला और ऐसे तमाम केस हम अक्सर देखते रहते हैं, बहुत समय लग जाता है। फांसी होगी भी तो लगभग पता नहीं कितने सालों का इंतजार उनके माता-पिता को करना पड़ता है। तो जल्दी से जल्दी इस पे सुनवाई हो, उनके जो परिवार वाले हैं, अंकिता को न्याय मिले, तो उसके लिए क्या कुछ कोशिशें लोगों को करनी चाहिए और कर भी रहे हैं लोग, तो कैसा क्या हो कि जल्दी से उनको न्याय मिल जाए?
देखिए, अभी तक जो भी हुआ है, अगर ये मीडिया में आती नहीं चीज़ें और उसके बाद जन समर्थन इसे नहीं मिलता, तो यहाँ तक भी गिरफ्तारी तक भी ये लोग नहीं पहुँचते। ये बात तो आप तय मानिए, क्यों ये रसूख वाले लोग थे और सत्ताधारी पार्टी से जुड़े हुए थे, तो ये गिरफ्तार भी नहीं होते। अभी तक यहाँ तक बात पहुंची है तो जन समर्थन से पहुंची है, और आगे भी इनको सजा मिलेगी तो बिना जन समर्थन के नहीं मिल पाएगी। अगर जल्दी इसमें कोर्ट से कोई फैसला आता है तो उसके लिए जिस तरह से आज ये यहाँ पे संयुक्त संघर्ष समिति गठित हुई है और तमाम लोगों ने बंद का ऐलान किया है कि दो अक्टूबर को बंद रहेगा उत्तराखंड, तो एक बड़ा मैसेज सरकार के पास जाएगा कि इस मामले में जनता जो है अब सरकार को बख्शेगी नहीं। अगर अंकिता के केस में अन्याय होता है तो इसका सीधा-सीधा जो खामियाजा है वो सत्ताधारी भाजपा को यहाँ उत्तराखंड में भुगतना पड़ेगा। और मैं तो ये मानता हूँ कि मुझे तो ये भी लगने लगा है अब कि अगर इस मामले में हिला हवाली हुई तो धामी जी की कुर्सी भी यहाँ से जा सकती है और बीजेपी को सोचना पड़ेगा कि आगे की रणनीति 2024 के उनके बाद क्या होगी।
अभी राहुल गांधी जी भी इसमें आ गए हैं, हालांकि वो आ, मतलब आ, ये कह रहे हैं कि बीजेपी से बेटी बचाओ, लेकिन समर्थन उन्होंने अंकिता का जरूर किया है और इसके साथ ही आपको धमकियां भी मिल रही हैं और बाकी भी पत्रकारों को धमकी मिल रही है। तो ऐसे में क्या लड़की के पिता, उनके परिवार वालों को भी वो धमकी दे सकते हैं? क्योंकि एक पत्रकार को दे सकते हैं तो उनके परिवार वालों पर भी इस तरीके का दबाव बना सकते हैं कि आप साठ-गांठ कर लीजिए।
देखिए, परिवार तो अकेला है गांव में, अभी तो इस तरह की कोई बात, किसी धमकी की बात तो अभी आई नहीं है। हमें धमकी इसलिए मिली कि लगातार जिस तरह से आप लोग इंटरव्यू लेते हैं, ऐसा ही एक इंटरव्यू नवल खाली ने लिया था और उसमें कुछ बातें मैंने कह दी, वो कुछ लोगों को बुरी लगी तो उन्होंने रिएक्ट किया। तो अभी तो मैं धमकियों को इसी स्तर तक ले रहा हूँ कि भाई ये इंटरव्यू में कुछ चीज़ें जो मैंने की, कई लोगों पे आरोप लगाए, तो उन लोगों के जो समर्थक होंगे वो शायद मुझको टारगेट कर रहे होंगे। अभी तो फिलहाल ऐसा नहीं लगता, परिवार तो फिलहाल सेफ है।
अभी आप सुरक्षित महसूस कर रहे हैं। और साथ ही जो लड़कियां होटल में, रिजॉर्ट में काम करते हैं, अपने घर से दूर परिवार से पैसे कमाने के लिए, एक रिस्पेक्ट कमाने के लिए निकलती है, लेकिन उनके साथ में ऐसी चीज़ें होती हैं, तो उन लड़कियों को जो लोग इस वक्त देख रहे हैं उनको क्या आप संदेश देंगे कि कैसे इससे बचा जाए?
देखिए, सबसे पहली ज़रूरत जो मुझे लगती है कि ख़ास तौर पे लड़कियों से मेरा निवेदन है कि इस तरह के निर्जन स्थानों में चाहे कितना भी अट्रैक्टिव आपको जॉब मिल रहा हो, अच्छी सैलरी मिल रही हो, हरगिज़ ना जाएं। रिजॉर्ट में, होटल्स में सबको पता है कि यहाँ पे अय्यासी होती है, शराब पी जाती है।
लेकिन जो लड़की होटल मैनेजमेंट करती है और सपना देखती है कि मुझे फ्रंट ऑफिस मैनेजर बनना है, एक मतलब बड़ी पोस्ट पर जाना है, नाम कमाना है, तो क्या वो होटल इंडस्ट्री में जाना ही बंद कर दे?
देखिए नहीं, ये होटल इंडस्ट्री की बात मैं नहीं कह रहा हूँ। निर्जन स्थानों पे जो रिजॉर्ट्स बने हुए हैं, जिस तरह से बना हुआ था, अगर कोई फाइव स्टार होटल है, शहर के बीच में है, जहाँ पे आप सेफ महसूस कर सकती हैं तो वहाँ ठीक है, लेकिन जिस तरह से ये वनंतरा रिजॉर्ट बना हुआ है, जंगल के बीच में है।
इसमें भी अंकिता ने शायद ये सोच के ज्वाइन किया होगा कि उसके घर के वो काफ़ी नज़दीक था और पुल जो लड़का है, जो उसका दोस्त था, उन्होंने भी उसको इसीलिए सजेस्ट किया था कि घर के पास है, लड़की सुरक्षित रहेगी, लेकिन उसके साथ में इस तरीके की चीज़ें हो गई।
देखिए, घर के तो इतने पास नहीं है, करीब डेढ़ सौ किलोमीटर से ज़्यादा दूर है पौड़ी से वो जगह। लेकिन यह है कि एक जॉब उसे चाहिए था, एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी उसे चाहिए थी, और उसका जो मित्र था ये पुष्प, उसने भी कहीं ना उसे मॉरल सपोर्ट दिया था कि नहीं मैं भी हूँ, और वो आता भी था वहाँ समय समय पे। लेकिन इस बीच इनके अंदर जो ये पुलकित और इसके जो साथी थे, इनके अंदर जो गंदी भावनाएं पनपी, इस वजह से वो मारी गई। तो लेकिन देखिए, प्रिकॉशन तो लेना पड़ेगा लड़कियों को कि देखिए हर जगह आप अकेले नहीं जा सकते। आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर आप निर्जन स्थान में अकेले में जॉब कर रहे हैं, या तो आप कम से कम दो लड़कियां भी चली जाएं तो फिर भी कहीं सेफ होने की बात हो। और ये निवेदन करता हूं कि उनके गार्जियंस भी इसको नोटिस करें, स्थानीय जो पुलिस है वहाँ रिपोर्ट करें, लोकल गार्जियन वहाँ पे रखें जो कि वहाँ पे बार बार जा सके। तो ये सारी प्रिकॉशन लेना तो देखिए ज़रूरी है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत सारी बातें करी और मुझे लगता है कि हमारे जो दर्शक हैं उनकी भी कंफ्यूजन कुछ हद तक दूर हुई होगी, क्योंकि शुरू से लेकर आखिर तक आप इस खबर पर नज़र बनाए हुए हैं और आगे की भी अपडेट आप ज़रूर दर्शकों को देंगे, हम भी देंगे, क्योंकि बहुत उम्मीदें हैं जनता को अब लोकल पत्रकारों से।
धन्यवाद। और जिस तरह से आपका चैनल भी जो स्थानीय मुद्दे होते हैं, मैं लगातार देख रहा हूं आपको कि अंकिता का केस भी आप लगातार उठा रही हैं और एक खुद महिला हैं आप, तो आपको भी शुभकामनाएं कि आपका भविष्य भी उज्जवल हो और उत्तराखंड की महिलाओं की, बेटियों की आवाज़ आप इसी तरह से बुलंद करते रहें।
धन्यवाद। तो जिस तरीके से आपने देखा कि अंकिता हत्याकांड के क्या कुछ अपडेट है, शुरू से लेके अब तक की बातें हमने आशुतोष जी से जानी, जो कि जागो उत्तराखंड के जो है एक पोर्टल चलाते हैं और शुरू से लेकर के आखिर तक नज़र बनाए रखी। आगे की अपडेट भी आपको ज़रूर हम दिखाते रहेंगे jpworld tv के माध्यम से। अंकिता हत्याकांड को लेकर के अगर आपके मन में भी कोई सवाल हो, कोई बात आप रखना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर रख सकते हैं, अपने सुझाव हम तक पहुँचा सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।